subscribe कीजिए मेरे kya aur Kaise YouTube channel को और दबाइए बेल को और पाइए मेरे लेटेस्ट वीडियोज की अपडेट सबसे पहले, और ये सेवा बिल्कुल फ्री है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुभाष और आप देख रहे हैं kya aur Kaise. फ्रेंड, आपने वीडियो के शुरुआत में देखा होगा मेरे चैनल का Intro, जिसमें subscribe और नोटिफिकेशन बेल वाला Intro था। तो फ्रेंड, आप अपने youtube channel के लिए subscribe और नोटिफिकेशन बेल का Intro कैसे बना सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Android device का यूज करके ऐसा Intro बना सकते हैं। फ्रेंड, तो बस आपको ज़रूरत है कि आप अपने एंड्रॉयड में kinemaster करके एक video editor है, इसे इंस्टॉल कर लें। सिंपली प्ले स्टोर पे जाएं, इंस्टॉल कर दें। अगर कोई प्रॉब्लम होता है, आपके डिवाइस पे सपोर्ट नहीं करता है, क्योंकि कुछ कुछ डिवाइस पे सपोर्ट नहीं करता है, तो मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा कि आप किस तरह से इस एप्लीकेशन का यूज कर सकते हैं जिस पे सपोर्ट नहीं करता। ओके फ्रेंड, then simply आपको एक mobile frame का जरूरत है इस तरह का, जो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और तीसरा बस जरूरत है कि आप अपने youtube channel का जो है वो screenshot ले लें। ओके फ्रेंड, फ्रेंड आप मेरे मोबाइल स्क्रीन को देख पा रहे होंगे। आपको सबसे पहले अपने youtube पे जाना है। Then friend यहाँ पे क्लिक करें। Then आपके चैनल का नाम आ जाता है, वहां पे क्लिक कर दें फ्रेंड। Then My channel का ऑप्शन आता है, इस पे क्लिक करें। Then इस पेज को सब screenshot ले लें, इस पेज का screenshot ले लें। ओके फ्रेंड, चलिए मैंने screenshot ले लिया, सेव हो गया ये। Then kinemaster application को ओपन करना है। Then friend यहाँ पे क्लिक करना है, एम्प्टी प्रोजेक्ट। देखिए फ्रेंड, सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि ये मेरा वीडियो थोड़ा सा लंबा जाएगा, बट मैं आपको step by step बताऊंगा कि किस तरह से बनाते हैं। आपको शुरुआत में थोड़ा सा ये डिफिकल्ट लगेगा, बट बहुत ईजी। आप इस वीडियो को अंत तक देखें और एक दो बार प्रयास करें, आप आसानी से बना पाएंगे। ओके फ्रेंड, then आपको मीडिया ब्राउजर पे जाना है, then background पे क्लिक करना है। एक कोई भी बैकग्राउंड ले लें जो आपको पसंद है। Then black ले लें, चलिए मैं ब्लैक ले लिया।
अब यहाँ पे क्लिक कर दें। इसका जो लेंथ है अभी फाइव सेकेंड का, इसको टेन, इलेवन, ट्वेल्व सेकेंड का कर लीजिए, क्योंकि इस पे आपको दिखाना है subscribe करते हुए, बेल को दबाते हुए, और आपको बोलना भी तो है, तो टेन, इलेवन सेकेंड का कर दीजिए। चलिए ट्वेल्व सेकेंड का कर दिया मैंने। ओके फ्रेंड, अब यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। देन लेयर पे जाइए, देन मीडिया पे, देन आपने जो फ्रेम डाउनलोड करके रखा है उसे ओपन कर लीजिए। फ्रेम कहाँ पे रखा था मैंने, ये रहा, फ्रेम ओपन कर लिया फ्रेंड। देन इसका साइज जो है वो फिट ऐसा कर दीजिए कि ये फिट हो जाए स्क्रीन पे, बड़ा कर दीजिए फ्रेंड फिंगर से। अब देखिए ये स्क्रीन पे आ गया, थोड़ा सा मूव कर देते हैं। ओके फ्रेंड, देन यहाँ पे क्लिक कीजिए और नीचे mobile frame के लेयर पे क्लिक कीजिए फिंगर से। देन इसका भी लेंथ जो है कर दीजिए ट्वेल्व सेकेंड का, जितना आपने रखा था अपने बैकग्राउंड का। ओके फ्रेंड, देन मूव कर दीजिए, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। देन फिर से आपको लेयर पे जाना है। अब आपने जो screenshot लिया था अपने चैनल का, मीडिया पे जाइए, screenshot का ऑप्शन जहां पे भी आपका हो देख लें, आप जाएं। देन मैंने लिया है ये, इस पर क्लिक किया, अब मेरा screenshot आ गया फ्रेंड। सबसे पहले क्या करना है, इस screenshot को जो है अच्छे से आपको यहाँ पे फिट कर देना है, जो ब्लैक स्क्रीन का स्पेस था आपके mobile frame पे वहाँ पे। तो सिंपली ये ऐसे किए, देन यहाँ से आपको जो है ये बड़ा होगा। हम्म, चलिए हो गया। आप थोड़ा सा बारीकी से करें, ध्यान रखें, आप अपने कला का प्रदर्शन करें। मैं आपको थोड़ा फास्टली दिखा रहा हूँ, थोड़ा चीजें इधर उधर होगा। ओके फ्रेंड, बट हो गया मुझे लगता है। चलिए हो गया जी हाँ फ्रेंड। देन नीचे लेयर पे आइए, screenshot के लेयर पे क्लिक कर दीजिए। देन इसका भी लेंथ जो है ट्वेल्व सेकेंड का कर दीजिए। ओके हो गया फ्रेंड। देन यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। देन अगेन आपको लेयर पे जाना है। ओके फ्रेंड, अब टेक्स्ट लिखना है, टेक्स्ट का ऑप्शन चूज कर लें। देन यहाँ पे subscribe लिखें, ओके कर दें। अब आपको इस साइड में मिलेगा, नीचे आइएगा शैडो का ऑप्शन, तो इसे डिसेबल कर दें। देन और नीचे आइएगा तो आपको बैकग्राउंड कलर का, इसे इनेबल कर दें फ्रेंड। देन यहाँ पे क्लिक करें और कलर चूज कर लें बैकग्राउंड का। रेड मिलता है, रेड कर दीजिए। इसके इंटेंसिटी को, विजिबिलिटी को हाई कर दीजिए, क्लिक कर दीजिए। देन अब स्क्रीन पे आइए फ्रेंड और इसे थोड़ा सेट कर दीजिए। जस्ट आपके चैनल के नाम के नीचे इससे मूव होगा और इससे छोटा बड़ा होगा। ओके फ्रेंड, और छोटा कर दीजिए। चलिए हो गया ये। देन ये रहा, इसके लेयर पे जाइए, इसका लेंथ कर दीजिए 12 सेकेंड के आसपास। थोड़ा कम बड़ा ज़्यादा मतलब आप कर सकते हैं। लेयर जो है बाद में आप जो है कट कर दें, क्रॉप कर देंगे। ओके फ्रेंड, थोड़ा ज़्यादा बड़ा भी होता है किसी का लेयर तो होने दें। जब फाइनली आपका वीडियो तैयार हो जाएगा देन आप थोड़ा सा एक साइज में करने के लिए आप सिंपली क्रॉप कर दें। ओके फ्रेंड, चलिए हो गया। अब फ्रेंड सब्सक्राइब में अब जो है यहाँ पे ओके कर दें। अब हमें सब्सक्राइब के जस्ट बगल एक घंटा लगाना है, तो फ्रेंड लेयर पे आ जाएं, देन आप अगेन टेक्स्ट पे जाएं, देन आप कीवर्ड के इमोजी पे चले जाएं। ओके फ्रेंड, देन आप खोज लें घंटा कहाँ पे है, सभी में थोड़ा इधर उधर होता है, आप देख लें फ्रेंड। मुझे मिल गया, ओके। देन घंटा को जस्ट बगल में रखना है। उसी तरह इससे आपका जो है डायरेक्शन मूव होगा इधर उधर, इससे थोड़ा साइज होगा, आप बड़ा करना चाहें छोटा करना चाहें।
आप थोड़ा ज़्यादा काली कारीगरी दिखाएं, मतलब समय लेके आराम से करें। ओके फ्रेंड, चलिए ये यहाँ पे ठीक हो गया। देन हम लेयर पे आते हैं और इसे भी बना देते हैं कंप्लीट, शुरुआत और इन मिला देते हैं 12 सेकेंड का। चलिए हो गया, ओके। अब हम वीडियो को सेव कर लेते हैं यहाँ तक, क्योंकि बहुत ज़्यादा लेयर हो जाएगा तो मे बी कंफ्यूजन हो। ओके फ्रेंड, तो हम यहाँ पे जाते हैं, क्लिक करते हैं। ये रहा मेरा अनटाइटल प्रोजेक्ट, इसे ओपन करते हैं क्लिक करके। देन यहाँ पे शेयर का ऑप्शन आता है, क्लिक करते हैं, save video to gallery. High definition या फुल एचडी आप चूज कर लें फ्रेंड। चलिए मैं हाई डेफिनेशन कर देता हूँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये मेरा अब सेव हो गया। अगर कुछ मिस्टेक वगैरह भी करें तो डिलीट नहीं होगा, मतलब मेरे पास है, यहाँ तक का प्रोजेक्ट तैयार है। ओके फ्रेंड, ओके। अब हम लोग बैक जाते हैं, अगेन क्लिक करते हैं, एम्प्टी प्रोजेक्ट, ये आ गया, ओपन हो गया friend. Then again media browser जाते हैं, बैकग्राउंड कोई भी एक ले लें। चलिए फिर से ब्लैक ले लेते हैं, इसे फिर से 12 सेकेंड का कर देते हैं। हो गया फ्रेंड, क्लिक करते हैं, ओके। देन अगेन हम लोग लेयर पे जाते हैं, मीडिया पे, और जो हम लोगों ने रिसेंटली अभी एक्सपोर्ट किया था, सेव किया था, इसे क्लिक करते हैं। ये रहा, हम लोग लेते आते हैं, आ गया फ्रेंड। अब यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन दे रहा है, अगर आप दूसरा बैकग्राउंड रखें अभी तो हम चेंज कर दें या इतना ही रहने दें, कोई डिफरेंस नहीं होता है, क्योंकि मैंने जो नीचे बैकग्राउंड रखा है ये भी ब्लैक है, ये भी ब्लैक। अगर आप थोड़ा चेंज रखते हैं, शुरुआत में आपने कोई दूसरा कलर रखा था, अभी ब्लैक रखा है, तो आप थोड़ा इसे क्रॉप कर दें, फिट कर दें अपने स्क्रीन पे। ओके फ्रेंड, चलिए हो गया। देन आप यहाँ पे क्लिक कर दें, ओके। देन आप अगेन लेयर पे जाएं। जैसे अब हमें क्या करना है, जब हम लोग यहाँ पे एक subscribe प्रेस करते हैं, हाँ फिंगर लगाते हैं, उंगली लगाते हैं तो subscribe आता है। देन यहाँ पे भी बेल पे हम लोग अगर प्रेस करते हैं, दबाते हैं तो बेल आता है। तो हम लोग सिंपली डेढ़ सेकेंड रखते हैं, दो, दो सेकेंड चलिए रख दिए। देन हम लोग समझिए कि subscribe कर दें, ओके। तो इसके लिए हम लोग पहले लेयर पे जाते हैं, फिर से टेक्स्ट लिखते हैं, अब सब्सक्राइब्ड लिखना है, ओके करते हैं फ्रेंड। देन नीचे आ जाते हैं, शैडो ऑफ कर देते हैं। देन नीचे आते हैं, बैकग्राउंड कलर ऑन, कलर जो है चूज करते हैं फ्रेंड। सब्सक्राइब करने के बाद कुछ इस तरह का कलर हो जाता है, तो इसे हम लोग रख लेते हैं। विजिबिलिटी को फुल कर देते हैं, देन ओके। अब एग्जैक्टली जो नीचे है उसके ऊपर इसको फिट कर देना है, बट ऐसा फिट करना है कि नीचे वाला नहीं दिखे। चलिए हम लोग गए, अब नीचे वाला नहीं दिख रहा है थोड़ा सा, लेकिन ऊपर का नाम कट रहा है तो और छोटा करते हैं। चलिए बेस्ट हो गया फ्रेंड। अब यहाँ के बाद से हम लोग इसको फुल कर देते हैं, सब्सक्राइब्ड का जो लेयर है इसको इधर तो यहीं तक रहेगा, क्योंकि यहाँ के बाद हम लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं, मतलब फिंगर जो है टच कर रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं और सब्सक्राइब कर रहे हैं। तो फ्रेंड इसे हम लोग देन यहाँ तक एंड तक कर देते हैं, इसका लेंथ हो गया फ्रेंड। अब कुछ देर मान लीजिए सब्सक्राइब किया, देन कहाँ पे सब्सक्राइब 2.1, तो हम लोग 4.5 में जाते हैं और एक और बेल लगा देते हैं फ्रेंड, ताकि बेल पे भी जब फिंगर करे तो 4.56 के अप्रॉक्स जाइए। देन आप फिर से लेयर पे जाइए, text, then emoji, then bell को चूज कर लीजिए, ये रहा, ओके। एग्जैक्टली उसके ऊपर रख दीजिए। एग्जैक्टली रह गया फ्रेंड। अब ये जो बेल है वो यहाँ से स्टार्ट तो हुआ, इसका लेंथ जो है हम लोग कट कर देते हैं, क्योंकि एक बार प्रेस होने के बाद फिर से बेल छोटा हो जाए, पुराना वाला रहे। तो हम लोग डेढ़ सेकेंड का कर देते हैं। ये स्टार्ट हुआ चार से सिक्स पॉइंट दो, चलिए ओके फ्रेंड, हो गया 1.7 सेकेंड का। देन यहाँ पे क्लिक करते हैं, देन सब्सक्राइब के पास देखिए, चलिए प्ले करके देखिए हम लोग। अब समझिए सब्सक्राइब हो रहा है, मतलब फिंगर प्रेस कर रहा है तभी तो, तो सब्सक्राइब से जस्ट पहले हम लोग को जाना है।
और लेयर पे जाके हम लोग को यहाँ पे एक फिंगर दे देना है, प्रेस करने का बटन। तो टेक्स्ट पे जाएंगे, इमोजी पे जाएंगे, रुकिए फ्रेंड बैक जाइए। उससे पहले एक चीज, सब्सक्राइब पे जब गए तो सब्सक्राइब के लेयर को क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब को एक एनिमेशन दे देते हैं कि जब सब्सक्राइब करेगा तो पॉपअप करेगा। ओके फ्रेंड, तो एनिमेशन पे जाइए, देन पॉप का ऑप्शन दिख रहा है, कर दीजिए ओके। देन फिर बेल का जो लेयर था उस पर क्लिक कीजिए, क्लिक किए, इन एनिमेशन के ऑप्शन पे जाइए, पॉप का ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। तो देखिए अब किस तरह का वीडियो हो गया हमारा। ये मान लीजिए चला, सब प्रेस किया तो सब्सक्राइब, देन प्रेस किया बेल पे, देन फिर ये डाउन हो जाता है। ओके फ्रेंड, अब सब्सक्राइब जहां पे आ रहा है फ्रेंड वहां पे हम लोग जस्ट स्टार्टिंग के पास जाना है और हमें फिंगर देना है प्रेस का। तो लेयर पे जाते हैं फ्रेंड, टेक्स्ट पे, इमोजी पे, देन हम लोग फिंगर ये रहा, ओके। अब फिंगर थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, ज़्यादा भी बड़ा नहीं करना है, ये रह गया, चलिए बेस्ट है। फिंगर को रख देते हैं हम लोग डेढ़ सेकेंड के लिए, तो 2.1, 3.5, मान लीजिए 3.5 गया और ये बेल जो है कट कर देते हैं इसके बाद। ओके फ्रेंड, ये सॉरी फिंगर जो है कट कर देते हैं। तो फिंगर के लेयर को टच करते हैं, देन यहाँ पे कैंची दिख रहा है फ्रेंड, क्लिक किए, trim to right of play head, ये कट हो गया। अब फ्रेंड हम लोग फिंगर को जो है एनिमेशन दे देते हैं, तो हम लोग फिंगर के लेयर पे क्लिक करते हैं, देन इन एनिमेशन पे जाते हैं और एकदम नीचे जाएंगे, स्केल डाउन मिलेगा, लगेगा प्रेस कर रहा है, ये वाला एनिमेशन दे देते हैं। ओके फ्रेंड, देन हम लोग आगे गए एंड पे और क्लिक किए फिंगर को। अब एक आउट का एनिमेशन दे देते हैं, एकदम नीचे जाइए, आपको मिल जाएगा स्केल अप, लगेगा कि फिंगर उठा रहा है। ओके फ्रेंड, दे दिए, ऊपर क्लिक कीजिए, ओके। अब बेल के पास आ जाइए, जस्ट बेल प्रेस करने वाला है तभी फिंगर को दे दीजिए। चलिए लेयर पे गए, टेक्स्ट पे गए, इमोजी पे गए, फिंगर पे गए, ओके।
हम लोग शुरुआत में ही दे देते हैं इन एनिमेशन, स्केल डाउन, ओके, और थोड़ा बड़ा कर लेते हैं फिंगर को, रख दिए बेल पे। अब हम लोग डेढ़ सेकेंड मूव करते हैं, 4.7 है तो चलिए मान लीजिए 6.1, ओह चलिए 6 पे ही 6.1 पे गए। देन हम लोग कट कर देते हैं, trim to right of play head, cut हो गया फ्रेंड। अब हम लोग एंड में एनिमेशन आउट का एनिमेशन दे देते हैं, आउट एनिमेशन, नीचे जाते हैं, स्केल अप। ओके फ्रेंड, हम्म, यहाँ पे देते हैं स्केल अप। ओके फ्रेंड, देखते हैं अब सही से हुआ या नहीं। चलिए स्केल डाउन हो गया फ्रेंड। अब इतना को हम लोग एक्सपोर्ट कर देते हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। ओके फ्रेंड, यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे, देन अनटाइटल्ड 1 पे क्लिक किए, share, save video, high definition. अब फ्रेंड हमारा करीब करीब वीडियो तैयार हो गया, इंट्रो तैयार हो गया। बस इसमें जूम इन और जूम आउट का एनिमेशन देना है और अपने वॉइस को ऐड करना है। ओके फ्रेंड, देन बैक जाइए, प्लस पे क्लिक कीजिए, empty project, again media browser, background choose कर लीजिए, 12 सेकेंड का बना दीजिए, click, then layer, again media, और रिसेंटली आपने जो एक्सपोर्ट किया, जो सेव किया गैलरी में, उसे ओपन कर लीजिए।
अगेन क्रॉप कर दीजिए फुल स्क्रीन पे, हो गया फ्रेंड, ओके। अब प्ले करके देखते हैं। अब फ्रेंड जहां से एनिमेशन हो रहा है, प्रेस कर रहा है, और जहां एंड हो रहा है वहां तक में हम लोग एनिमेशन डाल देते हैं जूम का, देन फिर जूम आउट का डालेंगे, देन नॉर्मल। तो देखते हैं फ्रेंड, ये रहा, ये रहा। अब हम लोग एनिमे मतलब हम लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं, कर रहे हैं, बटन प्रेस कर रहे हैं, तो जस्ट उससे पहले नीचे एक्सपोर्ट जो हमने किया है उस पर क्लिक करना है फ्रेंड। देन आपको यहाँ एक चाबी के तरह दिखेगा एनिमेशन का, इसे क्लिक कर दें। देन यहाँ पे इसे क्लिक करना है, इस पॉइंट को यहाँ एक पॉइंट दे देना है। देन हम लोग को मूव कराना है और देखना है कब हमारा दोनों में जो सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल में वो प्रेस एंड होता है। जब दोनों में प्रेस हो जाएगा, चलिए यहाँ पे एंड हो जाता है, तो यहाँ पे एक पॉइंट दे देते हैं, हो गया पॉइंट। देन हम लोग जूम कर देते हैं, ये वाला एनिमेशन दे देते हैं। तो दोनों फिंगर रखना है दोनों साइड और जूम करना है, थोड़ा सा नीचे कर दें दोनों फिंगर को रख के। चलिए इतना ठीक है। देन हम लोग और थोड़ा मूव करते हैं, नीचे आइए, नीचे स्लाइड कीजिए अपने सारे लेयर को टाइमलाइन पे। देन आप जब नाइन सेकेंड पे जाते हैं तो हम लोग यहाँ पे एक और दे देते हैं एनिमेशन कि अब नॉर्मल होता जाएगा, जूम आउट होगा। ओके फ्रेंड, तो यहाँ एक पॉइंट ऐड कर दिए। अब हम लोग नॉर्मल कर देते हैं, दोनों फिंगर रखेंगे यहाँ पे दोनों साइड पे। चलिए ये हो गया फ्रेंड। देन इसके बाद नॉर्मली मूव करेगा। ओके फ्रेंड, हम लोग ऊपर प्रेस करते हैं और देखते हैं कैसा हुआ है हमारा प्रोजेक्ट। प्ले करते हैं फ्रेंड।
ये देखिए जूम होने लगा, प्रेस किया सब्सक्राइब, देन बेल को दबाया, देन जूम आउट होने लगा, देन स्टेबल मूव किया। हमारा इंट्रो एकदम परफेक्ट बन गया है फ्रेंड। अब जरूरत है बस हमें अपने वॉइस को ऐड करने का। तो हम लोग शुरुआत में जाते हैं, सिंपली वॉइस का टैब दिख रहा होगा, यहाँ पे आप क्लिक कर दें, स्टार्ट पे क्लिक करें और बोलना चालू कर दें। ओके फ्रेंड, कैसे देखें, स्टार्ट स्टार्ट हो गया है फ्रेंड। अब चालू कर दें। सब्सक्राइब कीजिए मेरे youtube channel kya aur kaise को और दबाइए नोटिफिकेशन का बेल और देखिए मेरे वीडियो को सबसे पहले। आपका इंट्रो जो है तैयार हो गया है फ्रेंड। सिंपली आप यहाँ पे क्लिक कीजिए, देन अगेन यहाँ पे क्लिक कीजिए, अनटाइटल्ड टू प्रोजेक्ट को ओपन कीजिए, share, save video to gallery, high definition और फुल डेफिनेशन, फुल एचडी जैसा भी आप रखना चाहते थे। आप इसे सिंपली एक्सपोर्ट कर दें और यूज करें अपने वीडियो में। थोड़ा सा क्रॉपिंग का जरूरत है जब आप वीडियो के साथ यूज करेंगे, या नेक्स्ट टाइम थोड़ा सा दोनों तरफ से हाफ हाफ सेकेंड कट कर दें ताकि फ्रेशली आपको मिल सके आपका इंट्रो। अब देखिए फ्रेंड, ओके पे क्लिक करते हैं या प्ले करके देखते हैं। स्टार्ट हो गया फ्रेंड। अब चालू कर दें। सब्सक्राइब कीजिए मेरे youtube channel kya aur kaise को और दबाइए नोटिफिकेशन का बेल और देखिए मेरे वीडियो को सबसे पहले। बहुत अच्छे से काम कर रहा है फ्रेंड, आप बहुत आसानी से बना पाएंगे। मैंने थोड़ा सा वीडियो को लंबा जरूर खींचा है, बट स्टेप वाइज आपको सारा डिटेल्स बताया है इस वीडियो में, ताकि आप इजीली बना सकें, आपको कोई भी दिक्कत नहीं हो फ्रेंड्स। इन सब के बावजूद अगर आपको किसी तरह का दिक्कत होता है इस इंट्रो को बनाने में, तो आप वीडियो के कमेंट में अपना प्रॉब्लम बताएं, मैं उसको सॉल्व करूंगा फ्रेंड। और आपको एक बात बताया कि मे बी kinemaster एप्लीकेशन आपके फ़ोन में सपोर्ट नहीं करे तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा कि आप इस एप्लीकेशन का किस तरह से यूज कर सकते हैं। आप वीडियो देख लें और यूज करें। ओके फ्रेंड्स, आपको अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा तो सब लाइक का बटन प्रेस करना ना भूलें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि और इस तरह की वीडियो को आप देख पाएं। Thanks for watching my this video.